नमस्कार, आप देख रहे हैं v india news चैनल। मैं विनीता आपके साथ। आइए देखते हैं आज की कुछ खास और बड़ी खबरें। कांग्रेसियों ने सेवा दिवस के रूप में मनाया राहुल गांधी का जन्मदिन। असंगठित कामगार कांग्रेसियों ने किया पौधारोपण। कटंगी कांग्रेस के पूर्व अध्यक्ष राहुल गांधी आज इक्यावन साल के हो गए हैं। उनके जन्मदिन के मौके पर 19 जून को कटंगी ने कांग्रेसियों ने केक काट कर उनका जन्मदिन मनाया तथा असंगठित कामगार कांग्रेसियों ने पौधारोपण किया। गौरतलब है कि राहुल गांधी ने कोरोना महामारी के कारण पैदा हुए हालात के मद्देनजर इस साल जन्मदिन नहीं मनाने का फैसला किया है। उन्होंने पार्टी कार्यकर्ताओं से अपील की थी कि वे 19 जून को उनके जन्मदिन के मौके पर किसी तरह के जश्न का आयोजन नहीं करें, कोई होर्डिंग या पोस्टर नहीं लगाएं, बल्कि अपने पास उपलब्ध संसाधन का इस्तेमाल ज़रूरतमंद लोगों की मदद करने के लिए करें। इसी को ध्यान में रखते हुए कटंगी में कार्यकर्ताओं ने बेहद ही साधारण तरीके से उनके जन्मदिन को मनाते हुए केक काटकर पौधारोपण किया। इस दौरान असंगठित कामगार कांग्रेस प्रदेश अध्यक्ष आशुतोष बिसेन के नेतृत्व में अर्जुन नाला में पौधारोपण किया। इस मौके पर जिला पंचायत सदस्य केसर बिसेन, ब्लॉक अध्यक्ष कटंगी महेंद्र बाहेश्वर, ब्लॉक अध्यक्ष तिरोड़ी महेंद्र सिंह चौहान, नगर अध्यक्ष कांग्रेस कमेटी संजय चौकसे, नगर अध्यक्ष कांग्रेस सेवादल मनीष चौकसे, एनएसयूआई विधानसभा अध्यक्ष आकाश कड़वे, सागर कटौते, प्रशांत हुमनेकर, मुन्ना गुप्ता, अजय कावरे, अंकित जैन, राधेश्याम मंडलेकर, शुभम अग्रवाल, चमन डोंगरवार मरीजों को फल वितरण। राष्ट्रीय कांग्रेस पार्टी के पूर्व अध्यक्ष राहुल गांधी के जन्मदिन को कटंगी में यूथ कांग्रेस ने सेवा दिवस के रूप में मनाया। इस मौके पर यूथ कांग्रेस ने गुरुवार 19 जून को सरकारी अस्पताल कटंगी में मरीजों को फल वितरण किया। यूथ कांग्रेस विधानसभा अध्यक्ष आकाश कड़वे के नेतृत्व में पदाधिकारियों ने सरकारी अस्पताल जाकर मरीजों को फल वितरित किया तथा उसका कुशलक्षेम।